बिधानसबा चुनावाँ दोज़चोबिस के मद्दान के लिए पहले चरन की स्कूटनी पूरी हो चुकी है जिसमें हटिया बिधानसबा का लिस्ट भी निकल चुका है इस स्कूटने के बाद दो प्रत्याश्यों का नमांकन आसुकृत हुआ है जबकि 28 प्रत्याश्यों का नमांकन स्विकृत किया गया है नमांकन आसुकृत प्रत्याश्यों में फ्रहाना खातून निर्दलिये और पूनम सिंग जो राष्टिये लोग दल से इस चुनावी मैदान में उतरी थी हलांकि अब इन दोनों का नमांकन आसुकृत कर दिया गया है वहीं आज हम इस वीड में बताने जा रहे हैं जो इस प्रकार है इनमें सबसे पहला नाम बिजेपी प्रत्यासी नविन जैस्वाल का है जो वर्तमान में यहां के सीटिंग विधायक भी है दूसरा नाम अजे नात सहदेब का है जो कॉंग्रेस के उमिदबार है वहीं बिजे सिंग संपून भारत क राष्टिवादी पार्टी से उमिदबारी कर रहे हैं हजारी प्रसाद साहू लोखीत अधिकार पार्टी से शुनावी मैदान में उत्तर रहे हैं तो वहीं नीपू सिंग राष्टिय सुरक्षा पार्टी से अमरेंद्र कुमार जार्खन जनक्रांती मोचा से उमिदबारी कर रहे हैं राजेंद्र प्रसाथ साहू सदान विकास पार्टी से उम्मिद्बारी कर रहे हैं इसमें जोती बाला देवी राष्टिय जैहिन पार्टी से उम्मिद्बारी कर रही हैं आदर्श कुमार नेशनल कॉंग्रेस पार्टी से उम्मिद्बारी कर रहे हैं वहीं इसमें भारत आदिवासी पार्टी से कुंद्रसी मुंडा भी उमिद्वारी कर रही है खुश्वाहा बिजे कुमार महतो जो की जोहार पार्टी से उमिद्वारी कर रहे है आयूबली जार्खन लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चर से सोमा सिंग जैमा भारत पार्टी से उम्मिद्वारी कर रहे हैं दीवा संकर पाश्वान पिपुल्स पार्टी ओप इंडिया डेमोक्रेटिक से उम्मिद्वारी कर रहे हैं वहीं सुरेश टोपो अंबेट कर राइट पार्टी ओप इंडिया से उमिद्वारी कर रहे हैं। इन सभी प्रत्याशियों में आपसी टकराओ की बात करें तो इनमें बिजेपी प्रत्यासी नविन जैसवाल और कॉंग्रिस प्रत्यासी अजेनात सहदेप की बीच करा मुकाबला देखने को मिल सकता है। नविन जैसवाल अब तक के यहां के तीन बार के बिधायक रह चुके हैं। वहीं कॉंग्रिस का भी इस सीट पर अच्छा दबदबा रहा है। इस बार के चुनावी मैदान की अगर हम बात करें तो कुछ निर्दलिये प्रत्यासी भी हैं जो इनको कड़ा टक कर दे सकते हैं। इन नामों में अलबिन लकडा और बीसु तिर्की के साथ साथ इनको मुकाबला देनी के लिए बाप पार्टी प्रत्यासी कुंदरसी मुंडा भी सामिल है। वहीं आज के लिए इतना ही फिर मिलते हैं ऐसी ही चुनावी अपडेट्स को लेकर वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक यों शेयर करना ना भूले जोहार।